मेरे सभी प्यारे दर्शकों को नमस्कार। इससे पहले हमने आपको सूर्य के बारह घरों में होने का प्रभाव बताया और अब चंद्रमा के बारह घरों में रहने का प्रभाव बताया। पुनः आप सब लोगों ने देखा, सराहा, अच्छा लगा। अब हम आपको मंगल के बारह घरों में होने का प्रभाव बताएंगे। मंगल क्या है, मंगल का परिचय क्या है, मंगल के प्रभाव से क्या होता है और कैसे बनता है मंगलिक योग, मंगल के कई चीज़ें आपको हम बताएंगे एक एक करके। बने रहिएगा, देखते रहिएगा और परिशोधन जितना भी किया वो ही आपके सामने दूंगा। देखिए बंधुओं, मंगल का एक नाम लोहितांग भी है, भौम भी कहते हैं क्योंकि भूमि सुत है। लोहितांग क्यों है? क्योंकि ये पृथ्वी से लाल वर्ण यानी रक्त जैसे रंग का दिखाई देता है, इसलिए मंगल शक्ति, युद्ध आदि का कारक ग्रह माना जाता है। मंगल ग्रह के देवता भी भगवान कार्तिकेय हैं, जो देवताओं के सेनापति भी हैं। इन्होंने तारकासुर का वध किया था। मंगल का संबंध राम सेवक श्री हनुमान जी से भी है। मंगल ग्रह इनकी उपासना से दूर होता है, यानी हनुमान जी की उपासना से। कैसा होता है मंगल का प्रधान जातक जो मंगल से युक्त होता है? इसकी आकृति नित्य युवा रहती है, पतली कमर और पित्त प्रकृति वाला मंगल और प्रचंड साहसी, प्रतापी, उदार, क्रूर दृष्टि और काम क्रीड़ा में अति चंचल होता है। मंगल पुरुष ग्रह है, अग्नि तत्व प्रधान और क्षत्रिय वर्ण है। मंगल ग्रह मंगलवार को कृष्ण पक्ष में, रात्रि में, संध्या में, राशि के प्रारंभ में व बकरी होने पर बलि होता है और ये दक्षिण दिशा का स्वामी है और अपने देवता यमराज के समान ही यह ग्रह भी जीव हानि कराता है। मंगल क्रूर ग्रह होने के बावजूद शुभ फल भी देते हैं। ये सन जो मंगल की स्थिति है, अग्नि शक्ति कार्यों में क्रांतियों आदि का जन्मदाता है तथा सेना इत्यादि की तरफ ले जाता है। मानव मन की उहापोह शक्ति इसी ग्रह मंगल के अधीन है। अब अगर मंगल पहले भाव में है किसी जातक का तो क्या असर होगा, हम आपको बताते हैं। ऐसा व्यक्ति सिंह के समान पराक्रमी और फुर्तीला, घुमक्कड़, तीक्ष्ण स्वभावी और निर्भय तथा बहुत ही गर्वीला होता है। दृढ़ शरीर वाला, निरोगी और दीर्घायु होता है। खेल, सेना व पुलिस आदि क्षेत्रों में सफल होता है। ऐसा जातक नेक होता है और किसी की नेकी और सच्चाई को कभी नहीं भूलता। ये यशस्वी होता है, सरकार आदि से सम्मान पाता है और ऐसा व्यक्ति यदि पुरुष हो तो उसके भाई अवश्य होते हैं। अगर स्वयं बड़ा भाई हो तो शत्रुओं को हमेशा पराजित करने वाले भाग्य का स्वामी होता है। अपनी बराबर की उम्र वाले संबंधी, खासकर चाचा, भतीजा आदि के साथ लाभ मिलता है और अगर मंगल बकरी हो तो रूपवान होता और बनाता है। उच्च राशि का यह शुभ मंगल धनी, विद्वान, सर्जन या इंजीनियर बनाता है। यदि तपस्वी हो तो उसका दिया श्राप कभी बेकार नहीं जाएगा। ये शुभ मंगल के गुण बताए मैंने आपको और अब अशुभ मंगल के गुण बता रहे। ऐसा व्यक्ति जिसका मंगल अशुभ है और लग्न में है, पहली बात तो कुरूप होता है, रोगी होता है, झूठा और धनहीन तथा परिस्त्रियों में रुचि रखने वाला होता है और उसका जो चित्त है भ्रम और संताप से भरा रहता है। थोड़ा चुगलखोर, झगड़ालू होता है और मुफ्तखोरी की आदत से बर्बाद हो जाता है। उसको लोहा, लाठी, गोली आदि अस्त्रों से चोट भी लगती है। देह में घाव होते हैं और सिर, नेत्र पीड़ा, पेट, दांतों के रोग, रक्त विकार और फोड़ा आदि से पीड़ित होता है। जीवन में प्रत्येक कार्य की सिद्धि में प्रायः विघ्न पड़ते हैं। स्त्री पुत्रों आदि से दूर रहना पड़ता है या पत्नी को शारीरिक कष्ट रहता है। अगर ऐसा व्यक्ति दुष्ट पापी है तो संतान रहित भी हो सकता है। ये हो गया मंगल के पहले घर में शुभ और अशुभ का लक्षण दोनों मैंने आपको बताए। अब दूसरे घर में यदि मंगल है तो शुभ है तो कैसा होगा, इसके ऊपर हम आपको टिप्पणी देते हैं, चर्चा करते हैं। चलिए थोड़ा सा, अगर ऐसा व्यक्ति सत्यवक्ता, और दुष्ट व्यक्तियों का बैरी होता है ऐसा व्यक्ति। और परदेशवास करके धन की प्राप्ति करता है, पुत्रवान होता है, प्रायः स्वयं बड़ा भाई होता है या घर में बड़े की तरह उत्तरदायित्व तो संभालता है। भाइयों की मदद करने में स्वयं भी धनी बन जाता है। ऐसा व्यक्ति वाद विवाद में कुशल होता है। उससे हारा व्यक्ति दोबारा उसके सामने आने की हिम्मत नहीं करता। धातु का व्यापार, खेती, शेयर आदि से धन लाभ कमाता है। ऐसा व्यक्ति अचानक धन की प्राप्ति होती है, इसको ससुराल से उत्तम संबंध होते हैं। स्त्री धाम से धन की बरकत और दूध पूत का शुभ बढ़ोतरी होती है। यदि शुभ मंगल है तो ये गुण होते हैं, ये प्रभाव होते हैं, लेकिन अगर अशुभ है तो दूसरे घर में देखिए आपका मंगल दूसरे घर में है क्या, तो शुभ है या अशुभ है, इस पर विचार करते हैं। ऐसा व्यक्ति निर्धन, निर्दयी, विद्याहीन, मूर्ख और क्रूर होता है। हर बात में विरोध करने की उसकी आदत होती है। उसे नेत्र या वाणी दोष हो सकता है। ऐसे व्यक्ति स्वयं अपने कमाए धन का उपयोग नहीं कर पाते। केवल केवल इकट्ठा करना, संग्रह करना ही इनका काम है और उसका धन राजदंड, टैक्स इत्यादि चोरी या मुकदमे में ही नष्ट होता है। इसलिए कर्जदार भी हो जाता है। नीच कुत्सित व्यक्तियों की नौकरी करता है, छोटे लोगों की। स्त्री पुत्रों और संबंधियों से उत्तम संबंध नहीं रख पाता और उसकी मौत भी अचानक लड़ाई झगड़े में ही हो सकती है। ये अशुभ मंगल का प्रभाव दूसरे घर में। अब हम चलते हैं तीसरे घर में मंगल के शुभ और अशुभ पर चर्चा करते हैं। तीसरे घर में मंगल अगर शुभ है तो ऐसा व्यक्ति पराक्रमी, प्रतापी, गुणी, सुखी, ऐश्वर्यशाली होता है और शूर तथा उसको कोई भी पराजित नहीं कर पाता, कोई उसे दबा ही नहीं सकता। दुनिया भर में विख्यात प्रसिद्ध होता है। विनम्र स्वभाव होने पर दिन प्रतिदिन तरक्की करता है, अगर विनम्र है तो। ऐसा व्यक्ति अपने बाहुबल से धन अर्जित करता है और उसका घर धन, रत्न आदि से भरा होता है। वो युद्ध कुशल होता है, राज्य और सरकार की कृपा उस पर बनी रहती है। ऐसे व्यक्ति के भाई हो तो परिवार को समृद्ध बनाता है। प्रायः हर किसी की इच्छा पूरी करने को तैयार, वो किसी पर अन्याय होने नहीं दे सकता और दुष्टों का दमन करता है। उसका ससुराल पक्ष भी धनी होता है।
ऐसा व्यक्ति जो जिसका अशुभ मंगल है तीसरे घर में तो कैसा होगा? ऐसा व्यक्ति नाटकबाज होता है, वादा न निभाने वाला और मनहूस होता है, बिलासी होता है, उसकी पत्नी भी कामुक होती है और चरित्रहीन भी हो सकती है। कई बार उसे घर का सुख प्राय नसीब नहीं होता, चोट आदि लगने से हड्डी टूट जाती है। तीसरे घर में अगर मंगल अशुभ है तो विष या अग्नि से कष्ट भोगना पड़ता है, उसकी मृत्यु बीमारी या ऋण से तंग आकर के होती है। ये मंगल जातक के भाइयों के लिए प्रायः अशुभ फल देता है और उनसे सुख भी नहीं मिलता। कई बार संपत्ति आदि के बंटवारे में भी उनसे झगड़ा हो जाता है भाइयों के साथ। ऐसे व्यक्ति के पुत्रों की भी उत्तम हालत नहीं होती। तीसरे मंगल अशुभ के बारे में मैंने बताया आपको। अब चलते हैं चौथे भाव में मंगल। देखो, पहले तो मैं बता दूं आपको, मंगलिक अवस्था में सबसे नंबर एक मेष में या, या लगन में मंगल है तो मंगली होगा। चौथे घर में मंगल है तो मंगली होगा, सातवें घर में मंगल है तो मंगली होगा, आठवें घर में मंगल है तो मंगली होगा तथा बारहवें घर में मंगल है तो ऐसा व्यक्ति मंगली होगा। इस पर मैंने पहले भी एक कुंडली, आ, कुंडली के विचार दिए हैं मैंने और आपको इसके बारे में बताया भी है कि मंगली कब कैसे होता है। तो चलिए हम बता दें, चतुर्थ भाव में अगर मंगल है और शुभ है तो क्या फल देगा, अशुभ है तो क्या फल देगा। ऐसा व्यक्ति दिल का सच्चा और सरल होता है, अपने परिवार को पालने में लगा रहता है, उसमें जोखिम लेने की हिम्मत होती है, रण में यानी लड़ाई में धीरज रखता है और युद्ध में विजयी होता है। ऐसा व्यक्ति इसको धनी लोगों, राज्य सरकार आदि से मान सम्मान और वस्त्र भूमि का लाभ होता है, दबा हुआ धन प्राप्त होता है और मान सम्मान के साथ साथ भाभी से भी उत्तम संबंध रखना उसके लिए शुभ फल देता है। भाभी के साथ प्रेम संबंध नहीं, मतलब सम्मान संबंध। अब अशुभ फल क्या देगा चौथे घर में मंगल अगर अशुभ है तो? अक्सर अशुभ फल देता है चौथे घर में मंगल, चतुर्थ भाव का मंगल। ये ग्रह अन्य ग्रहों के भी शुभ फल में बाधा डालता है। ऐसा व्यक्ति सहन शक्ति को काफी इसमें कमी होती है, बुद्धि पर पर्दा पड़ जाता है और शरीर में पित्त की अधिकता रहती है और शरीर दुर्बल रहता है। इसके जन्म के बाद परिवार में धन की कमी हो जाती है और अपनी माता, सास, पत्नी की आयु के लिए अशुभ होता है। उसे मत मित्र भाई संबंधियों से, माता व बहन आदि से सुख नहीं मिलता। क्रोध के कारण प्रायः घर में कलह करता है, कभी चित्त की स्थिरता और शांति नहीं मिलती। नीच जनों की सेवा और गुलामी करना काम होता है, महाकामी होता है ऐसा व्यक्ति। चारित्रिक पतन, यहाँ तक कि दूसरे की स्त्री की ओर ही चित्त लगा रहता है ऐसे व्यक्ति का।
ऐसा व्यक्ति बिना सोचे समझे बोलते हैं, मुंह फाड़कर दूसरों को अनेक ऐब की बातें सुनाया करते हैं, वंचना करते रहते हैं, प्रपंच करते रहते हैं। चौथे मंगल अशुभ है तो इसकी बात मैंने बताई आपको, इसलिए शत्रु बहुत हो जाते हैं। लेकिन ऐसा जातक स्वयं शत्रुता पर उतर आए तो दूसरे के वंश का समूल नाश कर डालता है। ऐसे आदमी के घर या पड़ोस में कोई विधवा स्त्री प्राय रहती होती है जिसकी सेवा में वह व्यक्ति आराम पा सकता है। ये बात रही चौथे घर में मंगल के शुभ और अशुभ की। हम पांचवें घर में मंगल की स्थिति बात पर चलते हैं। मंगल अगर पांचवें घर में शुभ है तो कैसा होगा, अशुभ है तो कैसा होगा। ऐसा व्यक्ति सूर, साहसी, भ्रमणशील यानी कि बहुत वीर होता है, विद्वान और भोगी तथा धनी भी होता है, ज्ञानी, तीक्ष्ण बुद्धि, तर्क प्रवीण, प्रत्यक्षवादी होता है और कम बोलने वाला होता है। बोलने पर उसकी बात का दूसरों पर काफी असर पड़ता है। संसार में कीर्ति अर्जित करता है और विदेश यात्राएं करता है। ऐसा व्यक्ति की उदर अग्नि पावन शक्ति, जो पाचन शक्ति बड़ी ही तीव्र होती है, बहुत भूख लगती है ऐसे लोगों को। वकीलों और डॉक्टरों के लिए मंगल प्रसिद्ध योग बनाता है। वैसे भी उसके घर पर कोई सगा संबंधी डॉक्टर पेशे से संबंध रखता ही है। सांसारिक क्षेत्र में ऐसा व्यक्ति न्यायप्रिय होता है। ऐसे व्यक्ति के माता पिता की आर्थिक स्थिति चाहे कैसी भी हो, वो और उसकी संतान, पोते आदि समृद्ध जीवन व्यतीत करते होंगे। यदि ऐसे व्यक्ति का बड़ा भाई जीवित हो तो ऐसा व्यक्ति अपने संतान के जन्मदिन से उत्तरोत्तर उन्नति करेगा। ये तो रही बढ़िया मंगल की बात। अब अगर मंगल घटिया है पांचवें घर में तो क्या असर होगा? अशुभ मंगल क्या फल देगा? ऐसा व्यक्ति निर्धन, सुखहीन, पुत्रहीन, खल, क्रूर और स्वभावी, कृतघ्न, पाप बुद्धि, चुगलखोर होता है। उसे अच्छी नौकरी का सुख कम मिलता है। पेट, वात, कफ के रोगों से व्याकुल रहता है। अग्नि और शस्त्र से दाएं पैर पर चोट लगती है। ऐसे व्यक्ति की इच्छाएं प्रबल रहती हैं, इसलिए उसे कभी जीवन में संतोष नहीं मिलता। मित्र, पत्नी और पुत्र का सुख नहीं मिलता। एकाध संतान गर्भ में या जन्म के बाद नष्ट हो जाती है। राजकोप से दंडित होता है और मतलब पुलिस झगड़े में लग झगड़े लड़ाई में उसको दंड मिलता है। ये अशुभ फल प्रायः रात्रि को ही घटेंगे जिसका मंगल पंचम में अशुभ बैठा हो। चलिए मंगल पंचम पर अशुभ और शुभ की चर्चा की। अब छठे मंगल पर आकर के देखते हैं कि छठे मंगल क्या करता है। शुभ और अशुभ दोनों अवस्थाओं में बात करेंगे। शुभ है तो ऐसा व्यक्ति सुंदर, दीर्घ देह वाला, यानी लंबा चौड़ा, बली होता है, तीक्ष्ण विचार, बुद्धि, विद्वता का प्रशंसक, धार्मिक और सज्जन प्रेमी, पवित्र मन वाला होता है। उसकी उदर अग्नि जो होती है ना, पेट की अग्नि, कामाग्नि तेज होती है और अपने संबंधियों का और अपने ग्राम जन समूह का श्रेष्ठ रक्षक मुखिया होता है। प्रधान सरपंच हो सकता है। उसके शत्रु बहुत शक्तिशाली होते हैं, पर वे जातक के सामने नहीं ठहर पाते।
वो जीवन में कीर्ति और प्रसिद्धि पाता है, लेकिन कीर्ति के लिए उसे संघर्ष करना पड़ता है। उसका संचित धन कई बार नष्ट हो जाता है, पर दोबारा जल्दी ही धन लाभ होता है और उसकी कलम में तलवार से भी अधिक ताकत होती है और पुत्रवान होता है। अगर मंगल शुभ है छठे भाव में तो, लेकिन अगर अशुभ है तो क्या होगा? ऐसा व्यक्ति झगड़ालू, बड़ा कामी, स्त्री लोलुप होता है। कई स्त्रियों से उसके संबंध होते हैं, उसे बातशूल यानी कि गैस से दर्द हुआ करता है। मातृपक्ष में ये मंगल मामा और मामी के लिए कष्टकारक होता है, ये बताना जरूरी है। चलिए छठे भाव के बाद हम चलते हैं सातवें घर में, बताते हैं मंगल की स्थिति कैसी होगी। तो ऐसे व्यक्ति जिसका शुभ मंगल है, विदेश यात्राएं करते हैं, बुद्धिमान, दृढ़ निश्चयी, बुद्ध और प्रबल विवेकी, न्यायप्रिय, फुर्तीले होते हैं और युद्ध प्रिय भी होते हैं। काम के लिए में अति चंचल होते हैं, गणित में प्रवीण होते हैं, प्रेस, लकड़ी, यंत्रों, पुलिस या सर्जरी संबंधी कामों में सफल रहते हैं। ऐसे व्यक्ति मध्यम दर्जे का जीवन नहीं जीते, या तो बहुत सफल होते हैं या फिर खाक ही उड़ती है। ऐसे व्यक्ति दूसरों को भी साहस और मदद देते हैं। उम्र के साथ साथ उनके अधिकारों में वृद्धि होती रहती है। ऐसे व्यक्ति का छोटा भाई नहीं होता। अक्सर पत्नी के छोटे भाई भी कम ही होते हैं। पत्नी उत्तम सुख देने वाली पर तेजस्वी स्वभाव की होती है और उसके स्तन कठोर और उन्नत होते हैं। यदि शुभ मंगल है तो, अब अशुभ मंगल है तो क्या होगा? ऐसे व्यक्ति की प्रगति में बाधा होती है, दुष्ट, दुराचारी, दुर्बुद्धि और जिद्दी होते हैं, बेकार की चिंताएं, बेकार की चिंताओं में घिरे रहते हैं, शत्रुओं से या व्रण यानी फोड़ा फुंसी, रक्त और पेट के रोगों से पीड़ित रहते हैं। घर का सुख कम होता है, नीच लोगों की नौकरी करते हैं, साझेदारी और व्यापार में भी उत्तम लाभ नहीं मिलता। अदालती झगड़ों के कारण स्थावर संपत्ति नष्ट हो जाती है, यानी कि घर, जमीन, जायदाद बिक जाती है। इस प्रकार मंगल का विशेष अशुभ फल जातक की स्त्री से संबंधित होता है और स्त्री वियोग या स्त्री के दुख, मरण आदि से परेशान रहता है। संभोग सुख में कमी आती है। अगर पत्नी जीवित भी रहे तो गर्म स्वभाव की, दुर्बल शरीर और कम संतान वाली होती है। ये रही बात सप्तम मंगल में शुभ और अशुभ को। अब अब चलते हम अष्टम भाव में देखते हैं मंगल। पहले शुभ की और उसके बाद अशुभ की चर्चा करेंगे हम। शुभ मंगल अगर आठवें घर में तो क्या करेगा? ऐसा व्यक्ति साधारण जीवन बिताने का आदि होता है, स्वयं मेहनत करने वाला होता है, अपने वचन को पूरा निभाता है, न्यायप्रिय स्वभाव का और शत्रुओं का मुकाबला करने में बहुत समर्थ होता है।
रत्नों का उत्तम व्यापारखी होता है और अपने वर्ग के धनी लोगों में प्रमुख होता है। राजनीति में भाग लेता है, कम संतान वाला होता है। अक्सर उसका छोटा भाई नहीं होता। यदि मंगल शुभ ग्रहों की दृष्टि में हो तो जातक यानी ऐसा व्यक्ति निरोग शरीर वाला और दीर्घायु होता है, घर में समृद्धि बढ़ती है। हाँ, जातक यानी कि ऐसे व्यक्ति को योग आसनों से उत्तम स्वास्थ्य लाभ होता है। अगर अशुभ है अष्टम मंगल तो क्या होगा? अशुभ मंगल है तो चतुर्थ भाव की तरह अशुभ फलदायक ही नहीं बल्कि अन्य ग्रहों के शुभ फल में भी बाधा डालता है। अक्सर स्थितियां और मित्र उससे सहयोग नहीं करते, बहुत प्रयत्न करने पर भी इच्छाएं पूरी नहीं होती और वो स्वयं भी अनुचित बोलने वाला, निर्दयी, धनहीन और निंदा करने का आदि होता है। ऐसे व्यक्ति का शरीर अक्सर गंभीर रोगों जैसे संग्रहणी, गुप्त रोग, रुधिर विकार और पित्त के रोगों से पीड़ित रहता है या फिर शरीर में शस्त्र ऑपरेशन आदि से घाव के निशान बने रहते हैं। हो सकता है कि उसकी मृत्यु भी शस्त्र आदि से ही हो। अब चलते हैं नवम मंगल देखते हैं कि नवे मंगल में शुभ और अशुभ की स्थिति क्या होती है। जिसका मंगल नवे है और शुभ है तो ऐसा व्यक्ति कुशाग्रमति, तेजस्वी, शीलवान, विद्या अनुरागी, बहादुर और न्यायप्रिय होता है, आत्मसम्मानी होता है, किसी के आगे झुकना उसे पसंद नहीं है। वो धनवान, वंदनीय, समर्थशाली, भ्रमणशील यानी घुमक्कड़, प्रसिद्ध और पराक्रमी होता है। सेना, पुलिस, बंधन और डॉक्टरी, यांत्रिकी, सोना, लोहा आदि क्षेत्रों से संबंधित काम करता है। ऐसा व्यक्ति अपने भाग्य के प्रभाव से बहुत धन कमाता है, पर स्वयं अपने परिश्रम से उसे उतना लाभ नहीं होता। विदेश यात्रा से उसका भाग्योदय होता है। कई बार विदेश में ही विवाह भी कर लेते ऐसे लोग। अक्सर जितने उसके दादा के भाई हों उतने ही स्वयं के भाई की भी संख्या होती है। अपनी भाभी से उत्तम संबंध रखना ऐसे व्यक्ति के लिए भाग्य का आधार होता है जिसका नवे घर में मंगल है। अशुभ होगा तो नवे घर में क्या फल देगा? निर्लज्ज बना देता है, पापमती और दुराचारी बना देता है, यानी कि शक्तिहीन, पौरुषहीन, क्रूर, झूठा, हिंसक, व्यभिचारी और अपनी डींग हाँकने वाला होता है। बेकार घूमता रहता है, नीचे जनों की संगति करता है। राजा के साथ की वजह से उसकी क्रूर वृत्ति बढ़ जाती है। अपने स्वार्थ के लिए दूसरों की जान भी ले सकता है ऐसा व्यक्ति। जातक व्यक्ति जो होता है विष और अग्नि से पीड़ित होता है, पाँव में चोट आदि लगती है। ऐसे व्यक्ति का बड़ा भाई या साला, बड़ा साला अक्सर नहीं होता। ऐसे व्यक्ति को पिता का सुख भी कम नसीब होता है। नवे मंगल अशुभ की बात की मैंने। अब दसम मंगल क्या होता है? दसम घर में मंगल शुभ है तो क्या होगा? ऐसे व्यक्ति पराक्रमी, प्रतापी, दृढ़ शरीर, शूर, परोपकारी, दानी, उत्साही, शीलवान, संयमी और अभिमानी होता है।
लोकप्रिय, विशेष करके स्त्रियों का प्रिय होता है। और मंगल राजयोग कारक होता है और अपने पराक्रम व भुजबल से कमाए धन के ज़रिए अपने कुल को उजागर कर देता है। ऐसा व्यक्ति लोक पूजित होता है। हीन कुल में जन्म हो तो भी सिंह की तरह प्रभावशाली होता है और भूमिपति राजकुल में मान सम्मान धन प्राप्त रहता है। प्रभावशाली होता है। सफलता उसके पाँव चूमती है। सर्जरी, अग्नि संबंधी सेना और पुलिस शस्त्र संबंधी कार्य लाभदायक होते हैं। ऐसे व्यक्ति को पुत्र सुख होता है। कई बार वो अपनी जन्मभूमि से दूर चला जाता है। वो धर्म रुचि रखता है और योग साधना, ध्यान आदि कर्मों में रत रहता है। अक्सर जितने ताए चाचे हों, उतनी ही भाइयों की संख्या होती है। भाई का जीवन विशेष करके बड़े भाई का उसके भाग्य की नींव होती है। यदि मंगल अशुभ है दसवें घर में तो क्या होगा? ऐसा व्यक्ति क्रूर और निर्धन दुष्ट होता है। नीच जनों की संगति में रहता है, उसकी बुद्धि चोरों जैसी होती है। घर में सोना बेचते ही परिवार की आर्थिक स्थिति बर्बाद हो जाती है। घर का सुख कभी नसीब नहीं होता, उसके पुत्र भी अच्छे स्वभाव वाले नहीं होते। मंगल अगर शत्रु राशि में हो तो पिता के लिए अनिष्टकारक होता है। ये हो गया दसम घर में मंगल का शुभ और अशुभ फल। हम चलते ग्यारहवें घर के बारे में बात करते हैं, मंगल शुभ है तो क्या होगा और अशुभ है तो क्या होगा। ऐसा व्यक्ति गुणी और बली, शूर, धनी, सुशील, निरोगी और सत्यवक्ता होता है। संग्राम में शत्रुओं पर विजय पाता है, इसलिए सरकार आदि से मान और राजकृपा पाता है और उच्च पदों पर पहुँचता है। ऐसा व्यक्ति यदि कुरूप भी हो तो भी उसके धन प्रताप के कारण लोग उसकी प्रशंसा ही करते हैं। ऐसे व्यक्ति के कई पुत्र होते हैं, पर यह मंगल पुत्रों के लिए कष्टकारक होता है। ऐसे व्यक्ति स्त्रियों के साथ काम क्रीड़ा करने में कुशल होते हैं, पशुओं के व्यापार में लाभ पाते हैं, विशेष करके अपनी पूंजी से किया जाए तो। डॉक्टरों व यांत्रिकों के लिए भी ये मंगल शुभ फल देता है। ऐसे व्यक्ति की तेरह वर्ष की आयु में ही उसके माता पिता बहुत धनी हो जाते हैं। अशुभ हो तो ग्यारहवें घर में चंचल चित्त और क्रोधी स्वभाव, पेट के रोग, कई बार बेकार के भ्रमों का शिकार हो जाता है, भूत प्रेत बाधा हो जाती है। ऐसे व्यक्ति की चोरी आदि अग्नि के कारण धन हानि होती है और पुत्र के दुख से पीड़ित होते हैं। ऐसे व्यक्ति मनहूस होते। लगभग ऐसे व्यक्ति के जन्म के बाद घर वालों की जमीन जायदाद बिक जाती है या फिर नष्ट हो जाती है। भाग्य की बात है। ये रही बात ग्यारहवें घर के मंगल की शुभ और अशुभ की। द्वादश घर यानी बारहवें घर में चलते हैं, मंगल की शुभ और अशुभ चर्चा करते हैं। बारहवें घर में अगर शुभ फल है तो जातक व्यक्ति हंसमुख, सुदृढ़ शरीर वाला, गठीला और कार्यकुशल होता है, भ्रमणशील होता है, कई बार विदेश यात्राएँ करता है बारहवें घर में। यह सत्यवादी, उदार, स्पष्ट वक्ता, त्यागी और स्वतंत्रता प्रेमी होता है। ऐसे व्यक्ति का 26 वर्ष में प्रसिद्धि योग बनता है। दो शत्रुओं में भी मेल मिलाप करा देने में कुशल होता है ऐसा व्यक्ति।
और अपने जीवन में किसी संस्था की स्थापना करता है ऐसा व्यक्ति। और अशुभ हो तो जातक दम्भी बन जाता है, पतित बन जाता है, नहीं पापी बन जाता है, मार्ग भ्रष्ट हो जाता है, विरोधी स्वभाव का हो जाता है, धनहीन और क्रोधी हो जाता है, अपने कुटुंबियों के कठोर वचनों से दुखी करता रहता है उनको। ऐसा व्यक्ति के शरीर में कई बार चोटें लगती हैं और आंखों का रोग होता है। ऐसे व्यक्ति का जीवन दुख पराधीनता से भरा होता है। उसको झूठ चोरी आदि का कलंक लगता रहता है। कई बार अपमानित होने या जेल जाने तक की नौबत आ जाती है और वो चोरी आदि के कारण धन हानि उठाता है। ये मंगल जातक की पत्नी के लिए कष्टकारक होता है। अक्सर चाचा और फूफा के लिए भी अशुभ फलदायक होता है। तो ये रही बात मंगल के शुभ और अशुभ की चर्चा मैंने की। अभी सूर्य की चर्चा कर दी है, चंद्रमा की चर्चा कर दी, मंगल की कर दी है। अगले विभाग में हम बात करेंगे बुध के बारहों घरों की स्थिति के बारे में बताएंगे। कैसा लगता है आपको कार्यक्रम? बिल्कुल मुझे ज़रूर बताएं यदि अच्छा लगता है। प्रयास करूंगा कि और अच्छा बनाने में आपकी सहायता कर सकूं। वैसे मेरा प्रयास यही है कि आपको शिक्षा मिल सके। तो बस इसी के साथ लेता हूं विदा। जय श्री कृष्ण, नमो नारायण।